Hello friend, welcome back. मैं आपको स्वागत करता हूँ गूगल एड ट्यूटोरियल क्लास में और यहाँ पर adwords सीखने को मिलेंगे और बिल्कुल आपको कुछ मैं राइटिंग टिप्स दे दूंगा और इसके साथ साथ आपको ये पता चल जाएगा कि अगर आप एक एड कैंपेन क्रिएट करते हो तो एक कैंपेन क्रिएट करने के लिए आपको कौन सा वाला रूल्स या पॉलिसी ये करना होगा और कैसे एक अच्छे से अच्छा एड कैंपेन आप क्रिएट कर सकते हो, ये जानने के लिए पूरा वीडियो देखिए। फ्रेंड, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ अगर आप प्रोफेशनल तरीके से आप एक एड कैंपेन क्रिएट करना चाहते हो, गूगल adwords सीखना चाहते हो, तो ये जो चैनल है ये सबसे बेस्ट ऑफ बेस्ट आपको हो सकता है। मैं आपको इसके लिए बहुत सारे वीडियो बना चुका हूँ, 81, 82, 83, मतलब पूरा एक पैकेज है। और ये जो चैनल है पूरा का पूरा आपको डिजाइन किया गया है डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर और ये भी बिल्कुल आपको टेक्निकली प्रैक्टिकली सीखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड प्लीज मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ आप जरूर चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन जरूर दबा दीजिए। तो चलिए फ्रेंड जान लेते हैं कि ऐसे गूगल के रूल्स के मुताबिक या हिसाब से आप कैसे एक अच्छे से अच्छा सक्सेसफुल एड कैंपेन बना सकते हो और वो जल्दी से जल्दी रैंक हो जाता है और कैसे आप आपका कीवर्ड के भी रैंक कर सकते हो। तो गूगल क्या कहते हैं, पहले क्या होता है वो बोलते हैं कि be clear about what you are promoting. आपको क्लियर करना होगा कि आप लोगों को कौन सा प्रोडक्ट की या सर्विसेज के हिसाब से आप एड कैंपेन चलाना चाहते हो, राइट। तो इसीलिए आपको क्या करना कह रहे वो कह रहे हैं कि your customer should be expected clicking your ad include let's on your keyword in your ad headline. वो कह रहे हैं अगर आप एक कीवर्ड के सिलेक्शन के हिसाब से आप काम करना चाहते हो तो आपको जो कीवर्ड है वो जरूर आपका हेडलाइन के ऊपर रखिए। और इसके साथ साथ एग्जाम्पल के द्वारा मैं देना चाहता हूँ, जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आपका कीवर्ड होगा डिजिटल कैमरास, हाँ ठीक है, ये अगर कीवर्ड होगा तो जरूर आप जो हेडलाइन होगा वो हेडलाइन के अंदर आप लिखिए बाय डिजिटल कैमरास, राइट। ये अगर लिख लेंगे तो आपको जो कीवर्ड है वो जल्दी से जल्दी रैंक हो जाएगा। तो फ्रेंड मैं आपको एक बेस्ट सजेशन दे दिया, ये भी आप नोट करके रखिए। जब भी आप दोबारा कोई एड कैंपेन बनाएंगे तो आप कीवर्ड के हिसाब से टाइटल जो है वो मेंशन कर दीजिए और क्लियरली बता दीजिए कि आप क्या प्रमोट करना चाहते हो। यहाँ पर बाय डिफॉल्ट में डिजिटल कैमरा की प्रमोट करना चाहता हूँ, इसके साथ साथ मेरा जो कीवर्ड है वो भी मेरा डिजिटल कैमरा ही है, राइट। इसके बाद होते हैं बी रिलेवेंट। फ्रेंड बहुत सारे ऐसे एड जो कैंपेन करते हैं या जो मार्केटर है जो इन्वेस्ट करते हैं ऑनलाइन के द्वारा, गूगल एड्स के द्वारा, तो वो लोग समझ नहीं पाते कि मैं रिलेवेंसी के हिसाब से कैसे एड कैंपेन बनाऊं, राइट। फ्रेंड यहाँ पर कुछ giving answer for solution, customer को सोल्यूशन देना है। कस्टमर आपका एड देखेंगे तो उसका यूजफुल इंफॉर्मेशन आपके एड के अंदर होना चाहिए, हेडलाइन के अंदर होना चाहिए। और फ्रेंड जब आप एड कैंपेन चला रहे हो तो जो एड कैंपेन आप चला रहे हो उसी के हिसाब से आपको जो वेबसाइट की जो कंटेंट और पॉलिसी और जो सिस्टम है वो जरूर आप रिलेवेंट रखिए। अगर मान के चले आप डिजिटल बाय डिजिटल कैमरा या डिजिटल कैमरा के ऊपर आप काम कर रहे हो तो आपका वेबसाइट की डिजिटल कैमरा ये बात नहीं है, कोई दूसरा वाला सर्विस या होम पेज के आप प्रमोट करें जहां पर आपको बहुत सारे प्रोडक्ट के साथ साथ आपको डिजिटल कैमरास के ऊपर नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल मान के चलिए कोई गूगल एड्स के ऊपर कैंपेन चल रहा है पर उसका होम पेज के अंदर SEO, SMO, digital marketing services ये सारा चीज लेकर वो प्रमोट करना चाहते हैं, तो यहाँ पर देखा जाए तो डिजिटल मार्केटिंग का जो कीवर्ड या कंटेंट है वो नहीं है, तो इसमें आपको एड रिलेवेंसी नहीं बनता है। इसीलिए मैं आपको सजेशन करूंगा जो एड कैंपेन बना रहे हो वो एड कैंपेन के हिसाब से आपको वेबसाइट की रिलेवेंट होना चाहिए, मतलब मैच होना चाहिए, तब जाके आपको एड अप्रूव होता है और जल्दी से जल्दी रैंक मिल जाता है, राइट फ्रेंड। इसके बाद आते हैं make the description on the headline. Friend अगर आप एक हेडलाइन बना रहे हो तो make sure this ad के हिसाब से मानकर आप एक हेडलाइन बनाइए और इसके साथ साथ match your headline your landing page. Friend मैं और एक डिटेल्स बता दूं कि अगर आप एक लैंडिंग पेज के ऊपर आपको जो ट्रैफिक या आपको जो सेल्स या जो लीड कुछ भी बोलिए वो अगर आप कन्वर्ट करना चाहते हो तो लैंडिंग पेज के जो हिसाब से आपको प्रमोशन या प्रोडक्ट इंक्लूडिंग ये सारे चीज आपको ठीक ठाक करना चाहिए। यहाँ पर और कुछ के your website if then don't find this exact, right. अगर आपको वेबसाइट की जो कंटेंट है, जो पॉलिसी है, जो सिस्टम, जो सर्विसेज आप देना चाहते हो वो हिसाब से अगर रिलेवेंट नहीं होगा तो I hope आपको जो रैंक है, आपको जो प्रमोशन है वो थोड़ा सा डाउन हो जाएगा, हो सके कि आपको एड डिसअप्रूव भी हो जाएगा, राइट फ्रेंड। इसके बाद आता है make sure your ad and approve. Friend अगर आप हाई क्वालिटी एड कैंपेन चलाना चाहते हो, प्रोफेशनल तरीके से आप एड कैंपेन चलाना चाहते हो, तो मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूं आपको क्या नहीं करना चाहिए। एक नंबर, आपको एक्स्ट्रा स्पेस नहीं देना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल ए इतना बड़ा, मैं ऐसा ही तरीके से स्पेस दे दूंगा तो जो बीच में जो नॉर्मल तरीके से जो एक स्पेस होता है वो आप मेंशन करिए, राइट। अगर ज्यादा स्पेस दे देंगे या पर्टिकुलरली एक वेबसाइट की जो टेक्स्ट है, टेक्स्ट के अंदर जो रिलेवेंसी जो स्पेस होता है वो आप मेंशन करिए आपके एड कैंपेन के हिसाब से, राइट। तो ये होता है स्पेस। फ्रेंड कुछ लोग ऐसे तरीके से लिखता है, राइट, तो ये एक्चुअली गुड प्रैक्टिस नहीं है। गूगल ये चाहती है कि उसका वेबसाइट के अंदर, मतलब I mean जो सर्च इंजन की जो रिजल्ट है वहां पर एक एक्यूरेट इंफॉर्मेशन के अंदर एड चले। वो ये नहीं चाहते कि उसका सर्च रिजल्ट खराब हो जाए, कोई अननेसेसरली या एड जो है वो देखने से बुरा हो जाए, कोई ऐसे फालतू के फालतू एड वो नहीं चलाना चाहते, राइट। तो आप टेक्स्ट के भी मेंशन करिए, कैपिटलाइजेशन I mean छोटा बड़ा छोटा बड़ा ए आप ठीक ठाक मेंशन करिए, राइट फ्रेंड। आप थोड़ा सा यूआरएल जो है वो क्लियर कर दीजिए, नाम को भी अगर आप बिजनेस नेम भी प्रमोट करना चाहते हो तो प्लीज आप आपका बिजनेस नेम जो है वो भी ठीक ठाक लिखिए। टाइटल के अंदर आप आपका वेबसाइट की जो यूआरएल है वो इनपुट मत करिए क्योंकि ऑलरेडी आपको वेबसाइट वहां पर देख रहा है, राइट फ्रेंड। जैसे फॉर एग्जांपल मैं दिखा दूं तो आपको पास शायद क्लियर हो जाएगा, राइट फ्रेंड। मैं थोड़ा सा दिखा दूं, जैसे लॉकस्मिथ, राइट फ्रेंड, तो लॉकस्मिथ तो आप देखिए ऑलरेडी तो यहाँ पर आपको एड कैंपेन देखने को मिल रहा है, राइट। तो ऐसे ही तरीके से आप फॉलो करेंगे तो I hope आपको सारे डिटेल्स आपको मिल जाएंगे, राइट फ्रेंड। इसके बाद क्या होता है, approval to customer on mobile. Friend अगर आप वेबसाइट की एड कैंपेन चला रहे हो तो मैं आपको सजेशन करूंगा आपको जो लैंडिंग पेज है, आपको जो वेबसाइट है वो मोबाइल फ्रेंडली होना चाहिए और ज्यादातर ज्यादा आप मोबाइल वर्जन के हिसाब से आपको वेबसाइट डेवलप कर लीजिए। तो I hope आपको जो एड्स है वो बहुत अच्छे तरीके से रन होगा और सबसे बेस्ट ऑफ बेस्ट एड बन जाएगा और जल्दी से जल्दी आप बहुत ज्यादा ट्रैफिक, लीड या बिजनेस मिल जाएगा आपकी गूगल एड्स की तरफ से। तो thank you so much friend, आपने इंपॉर्टेंट टाइम दिया और यहाँ पर वीडियो देखने के लिए मैं आपको और एक बार मैं thank you so much कहना चाहता हूँ। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक आप हैप्पी रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।